Hello guys, this is Vipin Baloni, welcome back to my channel. I hope आप सभी अच्छे से होंगे और मज़े में होंगे। So in this video will see कि किस तरीके से हम अपने सिस्टम में Lightroom Presets को इंस्टॉल कर सकते हैं और बाद में एडिटिंग के टाइम पे उनको यूज़ कर सकते हैं अपनी एडिटिंग स्किल्स को बेटर बनाने के लिए। तो without wasting any time let's just straight go to our computer और देखते हैं कि किस तरीके से हम प्रीसेट्स को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने सिस्टम में। तो चलिए। सो, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये है मेरा डेस्कटॉप और ये है हमारा लाइटरूम जिसमें कि हम इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे अपने Lightroom Presets को। और ये मेरा फोल्डर है जिसके अंदर मेरे सारे के सारे प्रीसेट्स स्टोर्ड हैं। ये बहुत सारे प्रीसेट्स हैं जो कि मैंने अलग अलग वेबसाइट से परचेज़ किए हैं, कुछ फ्री डाउनलोड्स भी हैं। तो हम इनको इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे अपने लाइटरूम के अंदर। तो चलिए हम देखते हैं किस तरीके से हम इस चीज़ को कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लाइटरूम में जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं, और चाहे आप लाइब्रेरी सेक्शन में या डेवलप सेक्शन में, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सीधा हमें मेन्यू पे एडिट ऑप्शन पे जाना है और वहाँ से हम जाएंगे प्रेफरेंसेस में। प्रेफरेंसेस में जब हम जाएंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। तो हमें सेकंड ऑप्शन पे जाना है जो कि प्रीसेट्स का ऑप्शन है, और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा जिसमें लिखा हुआ है show all other Lightroom presets. इसको हमने क्लिक करना है और जैसे ही हम क्लिक करेंगे हमारे पास में एक ये फोल्डर खुलेगा अडोब लाइटरूम का। इसके अंदर हम लाइटरूम के अंदर जाएंगे और फिर हमें बहुत सारे सेक्शंस दिखेंगे। तो इनमें से हमें तीसरा ऑप्शन चूज़ करना है, उसको हमें सिलेक्ट करना है, उसे हमें ओपन करना है। ये है डेवलप प्रीसेट्स का। तो जैसे ही हम इसके अंदर जाएंगे ये हमारे प्री इंस्टॉल्ड कुछ प्रीसेट्स आते हैं, वो इसके अंदर होते हैं। तो हमें अपने सारे प्रीसेट्स को बस यहाँ पे जा कर के पेस्ट करना है। तो हम देखते हैं ये हमारे प्रीसेट्स हैं, हमें कुछ नहीं करना, सबको सिलेक्ट कीजिए, कॉपी कीजिए और वापस डेवलप प्रीसेट्स के अंदर जा कर के इनको सिंपली बस पेस्ट कर दीजिए। आ, बस हमें इतना ही करना है और कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत है। बहुत आसान है ये करना। तो देखते हैं ये कॉपी होने के बाद में किस तरीके से अपना काम होता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारे जो प्रीसेट्स हैं जितने भी थे वो सारे अपने डेवलप प्रीसेट्स के अंदर हमने पेस्ट कर दिए हैं। अब हम इसको बंद करेंगे, यहाँ से ओके कर देंगे। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे आपको प्रीसेट्स नहीं दिखेंगे क्योंकि अभी वो ठीक तरीके से इंस्टॉल नहीं हुए हैं। उसके लिए हमें करना सिर्फ इतना है कि पहले हमें अपने लाइटरूम को एक बारी बंद करना है, इसे हम क्लोज़ करेंगे और फिर दोबारा से हम अपने लाइटरूम को ओपन करेंगे। तो जैसा कि हम देख सकते हैं हमारा जो Lightroom Presets है वो इंस्टॉल हो रहे हैं। ये अपडेट लेने में थोड़ा सा टाइम लेगा, तो तब तक हम वेट करेंगे।
अब ये नॉर्मल से कुछ ज़्यादा ही टाइम ले रहा है क्योंकि मेरे जो प्रीसेट्स थे वो बहुत ज़्यादा थे, तो विल जस्ट वेट। तो जैसा कि हम देख सकते हैं यहाँ पे एक हमें नोटिफिकेशन आ गई है, all custom develop presets were successfully converted to X M P. X M P format में ये जो है अपने प्रीसेट्स इंस्टॉल होते हैं। तो हम इसे ओके करेंगे और वापस जब हम डेवलप सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे हम देख सकते हैं हमारे सारे प्रीसेट्स जो हमने फोल्डर के अंदर कॉपी किए थे वो सारे प्रीसेट्स आ गए हैं प्रीसेट्स के सेक्शन के अंदर। तो ये हमारा सही तरीके से इंस्टॉल हो चुका है। इसका मतलब now we can use all these presets to edit our photos. जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हम कोई भी अगर प्रीसेट को अप्लाई करेंगे तो वो हो जाएगा अप्लाई। तो बस यही था आज की वीडियो में, और ये बहुत आसान है प्रीसेट्स को इंस्टॉल करना। So that's it guys for this video. I will see you in the next video. Until then take care, have fun and stay safe guys. Bye bye.